Hello everyone, welcome to Eklavya स्नातक और मैं हूं सचिन। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को BA प्रोग्राम सेमेस्टर टू से जो आपका सब्जेक्ट है History of India 300 से 1200, इसकी ये लेटेस्ट वीडियो है according to your new education policy syllabus. और इकाई दो है गुप्त और वाकाटक प्रशासन, अर्थव्यवस्था, समाज और सांस्कृतिक विकास। तो इसकी इजी एक्सप्लेनेशन आज मैं आप सभी को देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आप सभी से रिक्वेस्ट है छोटी सी कि आप मुझे इंस्टाग्राम पे आप मुझे ज़रूर फॉलो करें अगर आप यूज़ करते हैं, और अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं, और यूज़र नेम आप सभी के सामने दिया ही हुआ है। और अगर आपको पीडीएफ नोट्स डाउनलोड करने हैं हमारे तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, Eklavya स्नातक वन सर्च मार के, वहाँ पे आपको सारे पीडीएफ्स प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। और सिलेबस की बात करें तो यूनिट वन मैंने आपको पढ़ा दिया, आज यूनिट टू स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो गुप्त और वाकाटक प्रशासन, अर्थव्यवस्था, समाज और सांस्कृतिक विकास, ये हमारे टॉपिक्स रहने वाले हैं। सो, सबसे पहले आपको बताऊं, इस यूनिट को पढ़ने के बाद आप जितने भी स्टूडेंट्स हो आप ये समझ पाओगे कि चौथी से सातवीं शताब्दी तक, means fourth to seventh century तक प्रशासन कैसा था, आर्थिक व्यवस्था कैसी रही, समाज में क्या बदलाव आया, गुप्त काल कैसे आया, गुप्त काल का विकास कैसे हुआ और गुप्तों का पतन क्यों हुआ, और ये सारी चीज़ें आज की यूनिट में हम समझने वाले हैं। तो सबसे पहले जो गुप्त काल को एक गोल्डन एज माना जाता है, स्वर्ण युग, वो एक मिथक मात्र है या वो सच बात है, ये हम देखेंगे। सो देखो, कला के क्षेत्र में, वास्तुकला के क्षेत्र में, विज्ञान, गणित, साहित्य, दर्शन, ये सारे क्षेत्रों में गुप्त काल के अंदर बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट और बहुत ज़्यादा विकास हुआ, प्रगति हुई। तो इसलिए गुप्त काल को हम अक्सर स्वर्ण युग भी कहते हैं भारत का, कि भाई गुप्त काल जो है ना वो स्वर्ण युग था गुप्त काल के टाइम पर, कि हर कोई बहुत ज़्यादा खुश था क्योंकि इन सभी चीज़ों का विकास हो रहा था। लेकिन कुछ कुछ चीज़ें गलत भी हैं, जैसे क्षेत्रीय असमानता। गुप्त साम्राज्य गंगा के मैदानी इलाकों में ज़्यादातर फला फूला था और भारत का जो उस टाइम पे उपमहाद्वीप का पूरा क्षेत्र था उसमें हर जगह हर क्षेत्र का विकास उतना इक्वल नहीं था, ठीक है। और अगर मैं आपको बताऊं कि आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक स्थितियां हर जगह की अलग होती थी, सेम टू सेम नहीं हर जगह एक जैसा होता था भाई माहौल, कि अगर वो क्षेत्र अच्छा है विकास कर रहा है तो सारे ही क्षेत्र विकास करते, नहीं। और सामाजिक संरचना की बात करें तो गुप्त काल के अंदर बहुत ज़्यादा कठोर जाति व्यवस्था, जातिवाद और आप कह सकते हो वर्ण व्यवस्था फॉलो होती थी। और मैं आपको बताऊं कि भाई प्रगति हुई इस टाइम पर, लेकिन समाज के हर वर्ग को इसका फायदा नहीं हुआ। जो निचले वर्ग पे जो लोग आते हैं उनके साथ तो इतना भेदभाव चल रहा था इस टाइम पे, उनके लिए क्या स्वर्ण काल होगा भाई ये। और अगर मैं आपको बताऊं संघर्ष और अस्थिरता, गुप्त साम्राज्य में लगातार आंतरिक संघर्ष होते रहते थे, बाहरी युद्ध आक्रमण लगातार होते रहते थे। और ऐसे में ये संघर्ष से क्या होते हैं कि भाई जब लगातार लड़ाइयाँ हो रही हैं तो साम्राज्य को बहुत नुकसान भी होता है। तो ये नुकसान भी कहीं ना कहीं हुआ था उस टाइम पे, ऐसा नहीं है कि बस फायदा ही फायदा हुआ था।
आर्थिक कारक की बात करूँ तो गुप्त साम्राज्य की अर्थव्यवस्था खासकर व्यापार और वाणिज्य में आप अगर देखोगे कि भाई बहुत ज़्यादा ये जो है मतलब विकास के साथ साथ कृषि पर भी बहुत ज़्यादा वो लोग निर्भर थे। व्यापार, वाणिज्य, कृषि, इन तीन चीज़ों पर वो ज़्यादा लोग निर्भर थे। और इसके अलावा कर वगैरह वसूलना और जो है धन का असमान वितरण, आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा असमानता भी थी। मीन सभी लोग अमीर नहीं थे, सभी लोगों को इक्वल वेल्थ नहीं मिलती थी, ठीक है। तो ये चीज़ें भी देखने को मिलती हैं। और इसके अलावा स्वर्ण युग के रूप में गुप्त काल की धारणा ऐतिहासिक, आप अगर यहाँ पे देखोगे कि भाई इतिहासकार जो है हमारे जो लिखते हैं हिस्ट्री, वो अक्सर ये बताते हैं कि भाई शासक जो है वो अभिजात वर्ग का होता था, ऊंचे खानदान से आता है, बड़े पद पर वो रहता था। और यहाँ पे क्या है कि मतलब जो लोग थोड़े से गरीब हैं या समाज में जिनको अलग थलग मतलब करके रखा हुआ है, उनकी लाइफ कैसी थी ये तो पता ही नहीं चलता। हमें जो भी इतिहास पढ़ने को मिलता है उसमें राजा, महाराजा, मंत्री, बड़े-बड़े लोग, अभिजात वर्ग के लोग, उनकी हिस्ट्री पढ़ाई जाती है। आम लोग सुखी थे, दुखी थे, ये कुछ पढ़ाया ही नहीं जाता। तो हो सकता है भाई ये लोग बहुत दुखी थे तो स्वर्ण युग इनके लिए कैसा। अब गुप्त लोग जो थे, जो गुप्त वंश के लोग हैं, उनका उद्भव कैसे होता है ये हम पढ़ने वाले हैं। तो गुप्त साम्राज्य एक प्राचीन भारत का एक राजवंश है जो लगभग 320 से लेकर 550 ईस्वी तक जिसने भारत के ऊपर राज किया था। और इसकी उत्पत्ति का पता इसके संस्थापक श्री गुप्त से लगाया जाता है, जिनके बारे में माना जाता है कि उन्होंने भारत के जो आज की डेट में बिहार का मगध क्षेत्र है वहां से अपना राजवंश शुरू किया था। और गुप्त वंश में चंद्रगुप्त प्रथम के नेतृत्व में मेनली गुप्त वंश का विकास ज्यादा हुआ है, ठीक है। जो चंद्रगुप्त प्रथम नाम से राजा आए थे उनके टाइम पर ज्यादा विकास हुआ था गुप्त वंश का, जिन्होंने बहुत ज्यादा विस्तार किया था साम्राज्य का भी। चंद्रगुप्त प्रथम ने लिच्छवी कबीले में शादी करी थी, ठीक है। और इससे क्या है कि लिच्छवी के जो भी लोग थे, जो साम्राज्य था, उनके साथ भी इनका एक गठबंधन हो गया था, जिससे कि चंद्रगुप्त प्रथम थोड़ा सा शक्तिशाली राजा बन गया था। और उनके बेटे थे समुद्रगुप्त, उन्होंने तो भाई इतने युद्ध जीते थे, इतने युद्ध जीते थे और इतने राजनीतिक उन्होंने गठबंधन करे, भाईचारा उन्होंने इतना अच्छा रखा अपना कि साम्राज्य उनके टाइम पर भी बहुत ज्यादा विस्तार करता रहा। फिर चंद्रगुप्त द्वितीय, जिन्हें हम चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से भी जानते हैं, इनके टाइम पर जो गुप्त साम्राज्य था वो टॉप पर पहुंच गया, अपने चरम पर पहुंच गया। जितना ज्यादा अच्छा हो सकता था वो सब हो रहा था इनके टाइम पर। उत्तर मध्य भारत, लगभग भारत का इलाका इनके कंट्रोल में आ गया था। और गुप्त काल अपने कला के लिए, वास्तुकला के लिए, साहित्य के लिए, गणित के लिए, खगोल विज्ञान के लिए, एस्ट्रोनॉमी जिसे हम कहते हैं, दर्शन यानी कि फिलोसफर्स के लिए जाना जाता है। और इस टाइम पे भारत बहुत ज़्यादा समृद्ध एक क्षेत्र बन चुका था। सांस्कृतिक रूप से बहुत ज़्यादा बदलाव अच्छे अच्छे हो रहे थे, जिससे कि हम कह सकते हैं कि भाई स्वर्ण काल भी था थोड़ा बहुत तो। और आक्रमण तो चलते रहते थे, आंतरिक रूप से भी लड़ाई झगड़ा होती रहती थी, आर्थिक भी संकट आते रहते थे, लेकिन इसके बाद क्या है कि इन कारणों की वजह से ही हमारा गुप्त साम्राज्य जो है इसका पतन होता है। पांचवी शताब्दी के अंत तक आते आते इसका पतन होना शुरू हो गया था। अब हम वाकाटक वंश के बारे में पढ़ते हैं, वाकाटक के बारे में। सो, वाकाटक राजवंश प्राचीन भारत का ही एक राजवंश था जिसने तीसरी से छठी शताब्दी ईस्वी तक जो हमारा मिडल का जो भारत है, मध्य भारत जो है, दक्षिण भारत का कुछ क्षेत्र, यहाँ पर वाकाटक लोगों का शासन होता था। कला, वास्तुकला, साहित्य में ये लोग बहुत आगे थे, ठीक है, वाकाटक वंश के लोग। विशेष रूप से आप अगर देखोगे कि गुप्त काल जो था और जो वाकाटक लोगों का जो काल है, ये इनको जोड़कर देखा जाए तो इस टाइम पर हमारा सांस्कृतिक विकास बहुत ज्यादा हो रहा था। और वाकाटक राजवंश की स्थापना किसने करी थी? विंध्य शक्ति ने करी थी। विंध्य शक्ति नाम से कोई था, उन्होंने जो आज के डेट में वर्तमान का जो महाराष्ट्र का क्षेत्र है हमारा, आप अगर यहाँ मैप पे देखोगे सो महाराष्ट्र के क्षेत्र के आसपास जो दक्कन का जितना भी एरिया है, पठारी इलाका था, उन सभी एरियाज पर कंट्रोल करके अपना शासन शुरू करा था। और इस वाकाटक राजवंश में सबसे ज्यादा उल्लेखनीय जो राजा किसी को माना जाता है वो सम्राट हरिषेण था, जिसने बहुत ज्यादा दूर दूर तक अपने राज्यों की सीमाओं को बढ़ाया था। और प्रभावती गुप्त जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी, उसकी शादी भी वाकाटक के राजा जिसका नाम था रुद्रसेन सेकंड या रुद्रसेन द्वितीय, उसके साथ इसकी शादी हुई थी। और भाई जब इनके पति की डेथ हो गई थी तो इसने ही अपने जो पुत्र है उसको पालते हुए संभालते हुए शासन संभाला था प्रभावती गुप्त ने। और उसके शासनकाल में वाकाटक राज दरबार में गुप्तों का प्रभाव भी बढ़ने लगता है। जब प्रभावती गुप्त ने संभाला शासन तो वाकाटक लोगों के जो पूरा जो राज दरबार होता था उसमें गुप्त वंश के लोग भी बहुत ज्यादा आ गए थे, ठीक है। तो क्योंकि भाई उसका पति था वो मर गया तो अब वो ही संभाल रही थी। फिर है गुप्त लोगों का प्रशासन कैसा था, ये अब हम समझने वाले हैं इस वाले टॉपिक में। सो गुप्त राजाओं ने कई तरीके की उपाधियां धारण कर रखी थी, जैसे महाराजा धीराज, अगर कोई राजा आता था तो उसको कहा जाता था महाराजा धीराज, परमेश्वर तक भी कहा जाता था। और राजा सबसे इंपॉर्टेंट होता था पूरे प्रशासन में, और उसका राजकुमार यानी कि उसका लड़का भी होता था, मंत्री लोग होते थे, सलाहकार लोग उसके साथ रहते थे। राजपुत्र या जो राजा के पुत्र होते थे उनको छोटे-छोटे प्रांतों पर वायसराय के रूप में पोस्ट दी जाती थी, जो कि छोटे-छोटे क्षेत्रों को संभाला करते थे। और जो प्रांत होते थे, जो अलग-अलग क्षेत्र होते थे, वो भी कई जिलों में बटे जाते थे, आगे बांटे जाते थे। हर जिले का भी एक अपना प्रशासनिक अधिकारी हुआ करता था। और सम्राट मेनली मतलब सम्राट सबको संभालता था, मंत्री अधिकारी सम्राट के नीचे होते थे। एक मंत्रियों की परिषद भी होती थी जो कि सम्राट की मदद करती है कैसे शासन करना है उसमें। और इस मंत्री परिषद में वित्त मंत्री, रक्षा मंत्री, विदेशी मंत्री, न्याय के लिए मंत्री, अलग-अलग मतलब चीजों के लिए मंत्री होते थे, तो इसीलिए इसको मंत्री परिषद कहा जाता था।
और आपको अगर मैं बताऊँ कि भाई जो यहाँ पे जो केंद्रीय प्रशासन ही सबसे मेन होता था, जो राजा जो होता था वो अपनी नीतियाँ बताता था, फरमान जारी करता था, ठीक है, ये सारी चीज़ें होती थी। इसके अलावा स्थानीय लेवल पर भी प्रशासन होता था। स्थानीय स्तर पर अगर मैं आपको बताऊँ, गुप्त साम्राज्य गाँव के लेवल पर भी शासन करते थे, ठीक है भाई, गुप्त साम्राज्य के लोग जो थे। और ग्राम परिषद होती थी, जिनको ग्राम सभा या पंचायत भी कहा जाता है, ठीक है। स्थानीय शासन गुप्त काल से चला आ रहा है इंडिया में, याद रखना। और इसका मेनली मकसद ये था कि जो स्थानीय मामले होते हैं उनका निपटारा स्थानीय लेवल पर ही लोग मिलकर कर दें, पंचायत वाले या जिसको भी चुना जाएगा। ग्राम परिषद क्या होता था कि भाई ग्राम परिषदें जो होती थी वो समुदाय के प्रभावशाली सदस्यों से मिलकर बनती थी। जो भी समुदाय में, गाँव में जो सबसे ताकतवर लोग होते थे, प्रभाव जिनका होता था गाँव के ऊपर, वो लोग इन परिषदों में होते थे। और ये जो जितने भी जो रीति रिवाज होते हैं उसको फॉलो करते हुए, कानून वगैरह को फॉलो करते हुए अपना काम करते थे। सैन्य प्रशासन की बात करूँ तो गुप्त साम्राज्य ने अपने क्षेत्र की रक्षा करने के लिए, जो विद्रोह होते थे उसको दबाने के लिए और अपने प्रभाव को बढ़ाने के लिए एक बहुत ही अच्छी सेना बनाए रखी। इनकी सेना बहुत अच्छी थी। सम्राट सेना का नेतृत्व करते थे, जो भी राजा होता था, और सैन्य कमांडर हुआ करता था जिसको सेनापति या महासेनापति के नाम से भी जाना जाता है। सेना में पैदल सेना, घुड़सवार सेना, रथ और हाथियों वाली सेना, अलग-अलग प्रकार की सेना इनके पास थी, जिससे कि साम्राज्य और ज्यादा सुरक्षित हो गया। और एक न्याय की प्रणाली थी भाई गुप्त साम्राज्य में, प्रॉपर सभी को न्याय मिलता था। एक न्याय अधिकारी होता था जो कि अलग-अलग स्तर पर न्याय करता था, न्यायाधीश वगैरह होते थे, ठीक है। और कानून जो है वो धर्मशास्त्र के अकॉर्डिंग चलता था। जो हमारे शास्त्रों में लिखा है सही या गलत, उसको शास्त्रों के अकॉर्डिंग मतलब मतलब वो जज किया जाता था कि आपने कुछ भी अगर गलती करी है तो धर्मशास्त्र, हिंदुओं के कानूनी ग्रंथ, रीति रिवाजों को ध्यान में रखते हुए आपको सजा दी जाती थी। अब मैं आपको अगला टॉपिक पढ़ाता हूं जो कि है भूमि अनुदान। तो इस टाइम पर हमें बहुत ज्यादा ये देखने को मिलता है, भूमियों का दान होता था, जमीनें दान में दी जाती थी। होता क्या था कि कई ऐसे राजवंश रहे हैं जैसे गुप्त राजा थे, जिन्होंने मंदिर, मठों को और जो धार्मिक रूप से जहाँ शिक्षा दी जाती थी ऐसे संस्थानों को भूमियाँ दान में दी हैं कई राजाओं ने। और इससे होता क्या है कि भाई उस धर्म को भी आप ज़्यादा प्रचार प्रसार कर पाओगे उस जमीन पर, ठीक है, आप उसको अच्छे से यूज करो। ब्राह्मणों को, बौद्ध भिक्षु जो लोग होते थे उनको ये जमीनें दान में दी जाती थी। और भूमि अनुदान गुप्त शासकों के लिए क्या होता था कि एक मतलब आप भूमि दान कर रहे हो तो भाई ये भी देखने को मिलेगा ना आप कितने शक्तिशाली हो, हाँ आपकी जो शक्ति है वो सही लोगों के हाथ में है, ठीक है, लोगों का भरोसा भी आपके ऊपर बनेगा। सो धार्मिक संस्थाओं को भूमि दान दिया जाता था, जिससे कि जो धर्म की रक्षा भी राजा करता था, जो कि राजा का कर्तव्य होता है, जिससे जनता और ज्यादा विश्वास करने लगती थी राजा के ऊपर। इसके अलावा कृषि अर्थव्यवस्था मीन्स भूमि अनुदान से क्या होता था, गुप्त साम्राज्य का एक ये भी था कि भाई जो ज़मीन दी गई है उस पर खेती करवा लो, दान में दे दो ज़मीन, लेकिन उस पर खेती करवाओ। और उससे क्या होता था कि भाई टैक्स वगैरह ले लो, ज़मीन तो आपने दे दी, उस पर खेती करवाओ और उस पर थोड़ा थोड़ा टैक्स ले लो, जितनी ज़्यादा खेती होगी उतना ज़्यादा टैक्स भी आता रहेगा। और कुछ कुछ ज़मीनें जब किसी मंदिर को, किसी ब्राह्मण को या किसी विशेष धर्म के लोगों को दी जाती थी तो उस पर टैक्स मुक्त ज़मीन होती थी, वो कोई भी उस पर टैक्स नहीं लगाया जाता था ज़मीन के ऊपर। यहाँ खेती की बात नहीं कर रहा, ज़मीन की बात कर रहा हूँ। तो लोगों को क्या है कि उससे और प्रोत्साहन मिलता था, जिससे वो भूमि पर नए नए काम करते थे, ठीक है, और कोई टैक्स नहीं देना पड़ता था। इसके अलावा ये ज़मीन तो दान में दे दी जाती थी, लेकिन उस ज़मीन पर लास्ट नियंत्रण तो राजा का ही होता था। ये तो है नहीं उस टाइम पर डॉक्यूमेंटेशन करवा कर दी जा रही है, बस दान में दे दी जाती थी। अगर ये मान लो उस बंदे ने शर्तें पूरी नहीं करी तो ऐसे में क्या है, वो राजा अपनी ज़मीन वापस भी ले सकता था। ये अधिकार राजा के पास होता था कि ज़मीन दान में देकर वापस भी ले सकता है वो। इसके अलावा भूमि अनुदान के साथ साथ अक्सर जब जब ये दान दिया जाता था तो ऐसे में वो लिखवाया जाता था, जो नियम और शर्तों का पालन हो रहा है वो ताम्रपत्रों के ऊपर, अभिलेखों के ऊपर, शिलालेखों के ऊपर लिखवाया जाता था, जो आज हमें डॉक्यूमेंट के रूप में एक बहुत बड़े स्रोत के रूप में हम जो हम पढ़ते हैं इतिहास में, पहले चैप्टर में ही मैंने आपको पढ़ाया है ये सब। और इसके अलावा सामाजिक बदलाव इस टाइम पर क्या आ रहा था वो मैं आपको बता देता हूँ। तो वर्ण व्यवस्था थी भाई, गुप्त साम्राज्य के अंदर वर्ण व्यवस्था में लोग बटे हुए थे। एक तो ब्राह्मण सबसे टॉप पर होते थे समाज में, जो कि पुजारी लोग हुआ करते थे, विद्वान लोग हुआ करते थे, और उनके बाद क्षत्रिय लोग आते हैं दूसरे वर्ण में, जो कि योद्धा हुआ करते थे। राजा भी क्षत्रिय ही होता था हमारे शास्त्रों के अकॉर्डिंग। और तीसरे नंबर पर वैश्य लोग आते थे, जो व्यापारी थे, व्यापार करते थे, खेती वगैरह करते थे, किसान भी थे इसमें। लास्ट में वर्ण व्यवस्था में शूद्रों को रखा गया था, जो लोग मजदूर थे, कारीगर थे, या इन तीनों वर्णों के लोगों की सेवा करते थे, जिनको और कोई काम करने का अधिकार नहीं था, ना पढ़ने का अधिकार था। सो इस तरीके से ये हमारी कैटेगरियाँ चार तरीके से समाज बटा हुआ था और इसी के अकॉर्डिंग समाज में काम होते थे सारे काम। इसके अलावा जो दास लोग होते थे, ठीक है, जिनसे घर के काम वगैरह कराए जाते हैं, ये निम्न जातियों से आते थे या अस्पृश्य भी माना जाता था दासों को। दासों से ज़्यादा से ज़्यादा काम करवाया जाता था, खासकर इनसे घरेलू काम बहुत करवाए जाते थे। और खेती में भी दासों को यूज़ किया जाता था बंधुआ मजदूर के रूप में, मीन्स उनसे काम करवाकर कोई पैसे वगैरह नहीं दिए जाते थे और मतलब ज़बरदस्ती बलपूर्वक उनसे काम करवाया जाता था। लेकिन जो लोग अछूत माने जाते थे उस टाइम पर, उनसे घरेलू काम नहीं करवाए जाते थे। और ऐसे में वो एक तो उनके पास कोई खुद की ज़मीन भी नहीं होती थी, फिर वो मजदूरी वगैरह किया करते थे।
इसके अलावा एक चाइना से एक बौद्ध भिक्षु आया था जिसका नाम फाहियान है, जो कि एक विदेशी यात्री था। उसने सन 405 से लेकर 411 तक भारत की तीर्थ यात्रा करी थी। तो उसने देखा कि यहाँ पर जो आम लोग रहते हैं, खासकर जो अछूत लोग हैं, अस्पृश्य लोग हैं, उनकी हालत बहुत खराब है। यहाँ पे जब अछूत लोग शहरों में आते हैं तो उनको घंटी बजाकर ये बताना पड़ता है कि हम आ रहे हैं। गलती से भी किसी ने उनको देख लिया तो उनको स्नान करना पड़ेगा, माफी मांगनी पड़ेगी। इतना ज्यादा भेदभाव होता था, लोगों को अछूत माना जाता था उस टाइम पर। इसके अलावा हुएन सांग एक और चाइना का यात्री था, ये भारत में आया, इसने यहाँ पे देखा कसाई, जल्लाद और जो यहाँ पे भंगी माने जाते थे या उस टाइम पर जिन लोगों को ऐसा माना जाता है कि भाई जो लोग सही काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए ये कैटेगरियां यूज की जा रही है। जबकि आज की डेट में हमारा संविधान, अगर आप किसी को भी इस नाम से कुछ कहते हो तो आपके लिए बड़ा सा बड़ा दंड होगा। तो ये सब चीजें प्राचीन भारत में चलती थी, ये आज की डेट में बिल्कुल इलीगल है। आप किसी को एक वर्ड नहीं कह सकते, किसी को आप अछूत नहीं कह सकते, बिल्कुल गलत बात है। क्योंकि भगवान ने ऊपर वाला और जो हमारा परमेश्वर वो एक ही है, ठीक है, उसने सभी को सेम बनाया है। लेकिन आप अगर देखोगे कि प्राचीन भारत में कुछ लोग ऐसे पढ़े लिखे अनपढ़ थे जो कि लोगों की कैटेगरियां बना देते थे, किसी को ऊंच किसी को नीच ऐसा करते थे। सो ये चीजें गलत हैं, ये चीजें हुएन सांग हमें बताता है, उसने लिखा है ये सब वर्ड टू वर्ड अपने उसमें वृत्तांत के अंदर। इसके अलावा उस टाइम पे ज्यादातर जो उच्च वर्ग की स्त्रियां होती थी, ठीक है, उनको शिक्षा प्राप्त करने की अनुमति थी, लेकिन वो कोई पेशा वगैरह नहीं कर सकती थी, कोई प्रोफेशनल मतलब किसी चीज में कोर्स वगैरह नहीं कर सकती थी या प्रोफेशनल कोई शिक्षा नहीं ले सकती थी। नॉर्मल शिक्षा लेने का अधिकार था जो कि बड़े घर की महिलाएं होती थी। इसके अलावा संपत्ति के ऊपर और घर की जायदाद के ऊपर जो स्त्रियां होती हैं उनका बहुत लिमिटेड राइट था, थोड़ा बहुत अधिकार उनको दिया जाता था और वो भी अलग-अलग था। ऊंची जाति की जो महिलाएं थी उनको ज्यादा अधिकार था, निम्न जाति वालियों को तो बस कुछ भी अधिकार नहीं था, चार दीवारी में बंद रहना पड़ता था बस। जो लोग विधवा हो जाती थी उनको तो बहुत कठोर से कठोर नियमों को फॉलो करना पड़ता था, जीवन बहुत कठोर हो जाता था उनका। और क्षत्रिय लोगों में तो ऐसा होता था अगर पति मर गया तो आपको भी उसकी चिता से जला दिया जाता था, आप भी जाके जल जाओ, सती हो जाओ। मीन्स आप इसको कहोगे सती प्रथा, जब आपका पति मर गया है तो आप भी मर जाओ। और सती प्रथा धीरे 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 बाकी और जगहों पर भी फैल गई। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, हर जगह सती प्रथा बहुत ज्यादा चलने लगी थी। स्टार्टिंग क्षत्रियों से हो रही है यहाँ पे। फिर आर्थिक बदलावों की अब हम बात कर लेते हैं थोड़ी बहुत। तो कृषि के क्षेत्र में बहुत परिवर्तन हुआ। इस टाइम पर भूमि अनुदान होने लगे थे और यहाँ पे जो ब्राह्मण लोग होते थे उनको एक तो खेती की नॉलेज थी, उनको अलग-अलग मौसम ऋतुओं की नॉलेज थी, उनको ज्योतिष अपना ज्ञान था, जो पंचांग वगैरह होता है, कैलेंडर होता है, उसका उनको ज्ञान था, उनको कृषि करने की पूरी डिटेल्ड जानकारी थी। इस वजह से उस टाइम पर खेती बहुत अच्छी होने लगी। और आर एस शर्मा जैसे इतिहासकारों ने ये भी बताया है कि भाई धीरे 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 हमारा जो है खेती का विस्तार हो रहा था इस टाइम पर।
और जो हमारा रेवेन्यू होता था, वो अलग अलग तरीके से आता था। भूमि यानी कि ज़मीन से टैक्स आता था और व्यापार से टैक्स आता था, जिससे कि राज्य की अर्थव्यवस्था चलती थी। और गुप्त काल के एंड में सिक्के जो मिलते हैं, उनमें मिलावट होने लगी थी, जिससे ये पता चलता है कि उस टाइम पे कोई संकट आ गया होगा राज्य के अंदर। और इसी टाइम पर शहरों का भी हरास होने लगा था, ठीक है? और वाणिज्य का तो लगभग अंत हो गया, व्यापार वगैरह एकदम खत्म होने वाला था गुप्त काल का एंड होते होते तक। बाद में क्या है कि भाई धीरे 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 गुप्त काल का जो एक केंद्रीकृत पूरा शासन था, वो भी धीरे धीरे खत्म होने लगा। छोटे छोटे क्षेत्र जो होते थे ना, वो ताकतवर ज़्यादा होने लग गए थे। और इससे क्या है कि मतलब कि मतलब स्थानीय व्यापार तो बढ़ा, जब मतलब बड़े लेवल पर तो गुप्त साम्राज्य खत्म होने वाला था, बट छोटे छोटे लेवल पर जो छोटे छोटे जो राजा राजा मतलब होते थे, जो बन रहे थे, उनके क्षेत्र में अब व्यापार बढ़ने लगा था। बड़े लेवल का व्यापार कम, छोटे लेवल का व्यापार ज़्यादा होने लगा था। और इस टाइम पे कृषि की उन्नति तो हो ही रही थी, वन भूमि जो होती थी जंगलों को साफ करके खेती वगैरह ज़्यादा करी जाती थी। और इस टाइम पे उद्योगों की बात करें तो कपड़ा उद्योग बहुत ज़्यादा फेमस माना जाता है इस टाइम पर। और इसके अलावा कपड़ों के डिमांड भारत के बाहर भी होती थी, भारत का कपड़ा फेमस था। रेशम, मलमल, लिनन, ऊनी और सूती कपड़ा जो था हमारे यहाँ का बहुत ज़्यादा फेमस था। और गिल्डों में व्यापार वगैरह होता था। गिल्ड या श्रेणी मीन्स व्यापारियों का एक संगठन हुआ करता था जो ग्रुप बनाकर सारी चीज़ें करते थे, व्यापार वगैरह करते थे। और गुप्त टाइम पर भी ये श्रेणियाँ हुआ करती थी जिसको गिल्ड हम कहते हैं। और इसके अलावा व्यापार और उद्योग दोनों में ही जो है मतलब ये गिल्ड वगैरह होती थी। और इसके अलावा व्यापारी लोग जो हैं बहुत अपना संगठन अच्छा रखते थे और बैंकर वगैरह भी होते थे जो लोग उधार वगैरह देते थे, साहूकार टाइप से होते थे, ठीक है। और इसके अलावा अलग अलग बुनकर जो बुनने का, बुनाई का काम करते थे, पत्थर काटने का काम करते थे, ऐसे ऐसे मजदूरी करने वाले लोग भी हुआ करते थे उस टाइम पर। और अगर उस टाइम का धार्मिक जीवन में आपको बताऊँ कैसा था तो वो भी देख लेते हैं। हिंदू धर्म गुप्त काल के अंदर हिंदू धर्म सबसे बड़ा धर्म था, या जिसको आप सनातन धर्म कह सकते हो। हिंदू मंदिरों को बहुत बड़े पैमाने पर बनाया गया उस टाइम पर, और बहुत त्यौहार हिंदुओं के मनाए जाते थे, अनुष्ठान पूजा पाठ किए जाते थे। विष्णु जी, शिव जी और देवी की पूजा होती थी बहुत ज़्यादा। भगवत गीता जो कि बहुत बड़ा ग्रंथ है, वो बहुत ज़्यादा फेमस हुआ उस टाइम पर। बौद्ध धर्म भी था। मौर्य काल के बाद भाई बौद्ध धर्म धीरे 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 थोड़ा सा मतलब जितना मौर्य काल में फेमस हुआ था उतना गुप्त काल में नहीं हो पाया। गुप्त काल में हिंदू धर्म ज़्यादा ऊपर था और बाद में क्या है कि कुछ गुप्त शासक थे जो बौद्ध मतलब बौद्ध धर्म में विश्वास रखते थे, उन्होंने बौद्ध मठों को बनवाया, बौद्ध शिक्षा का एक बहुत बड़ा केंद्र नालंदा विश्वविद्यालय बनाया गया, ठीक है, इसी टाइम पर। और इसके अलावा जैन धर्म भी था, गुप्त काल में जैन धर्म का भी विकास हो रहा था। कुछ गुप्त शासक थे जैसे चंद्रगुप्त द्वितीय, जैन धर्म के प्रति एक अच्छी भावना रखते थे, जैन मंदिर उन्होंने बनवाए थे, जैन भिक्षुओं को। और आप यहाँ पर अगर देखोगे कि और जो विद्वान थे उस टाइम पर जैन धर्म के, उन्होंने बहुत ज़्यादा लिखने का काम करा, साहित्य वगैरह लिखा, ठीक है। और इसके अलावा सभी धर्म के लोग मिलजुल कर रहते थे, अलग-अलग डाइवर्सिटी के लोग यूनिटी के साथ रहते थे इस टाइम पर। और साहित्य और दर्शन की बात करें तो गुप्त काल के टाइम पर कई धार्मिक ग्रंथ लिखे गए, कई दार्शनिक ग्रंथ वगैरह लिखे गए, जैसे कालिदास के नाटक हैं, कई तरीके की पुराणों को लिखा गया, कई रचनाएं लिखी गई, संस्कृत में बहुत कुछ लिखा गया, वेदांत, न्याय की किताबें, ये सब अलग-अलग आप अगर देखोगे कि मतलब फिलोसफिकल किताबें लिखी गई इस टाइम पर। और गुप्त काल में अ, लोग जो हैं हिंदू धर्म को तो ज़्यादा मानते थे, बट बाकी के जो धर्म थे उनका भी इक्वली सम्मान करते थे, जो लोग थे रिस्पेक्ट करते थे। कला और संरक्षण के बारे में अगर मैं आपको बताऊं इस टाइम पर, तो गुप्त काल में मंदिर जो है थोड़े से कम बनाए गए हैं, ऐसा देखने को मिल रहा है। यानी कि मंदिरों का स्थापत्य की जो कला होती है वो थोड़ी सी कम पाई जाती है। और अजंता और एलोरा में पत्थरों को काटकर गुफाएं, जो मतलब गुफाओं वगैरह को काटकर जो कला होती है ना, वो गुप्त काल में बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी। और आगे चलकर ऐसे ही एलोरा और औरंगाबाद में पत्थरों को काटकर बहुत सारे मंदिर बनाए गए। वैष्णव और शैव, एक तो विष्णु के अवतारों के मंदिर और शिव जी के जो मंदिर है वो बहुत ज़्यादा बनाए गए। और अजंता की गुफाएं, मूर्तियों को आप अगर वहाँ पे अजंता की गुफाओं में जाओगे मूर्तियां मिलेंगी आपको, दीवारों पर चित्र बनाए गए हैं। अजंता में आप अगर जाते हो कुछ ऐसे चित्र देखने को मिलेंगे आपको, इतने सुंदर सुंदर, बहुत प्राचीन चित्र हैं ये जो अजंता की गुफाओं में बने हुए हैं। और शुरुआत में जो मंदिर हुआ करते थे, बस एक कमरा बनाया जाता था जिसमें मूर्ति को रख दिया जाता था। विष्णु भगवान की मूर्ति, शिव जी की मूर्ति, पार्वती माता की मूर्ति, दुर्गा माता की मूर्ति, वराह अवतार की मूर्ति होती थी वहां पे। शिव जी को लिंग के रूप में ही पूजा जाता था। और उस टाइम पे जो मूर्तियां हैं वो पक्की मिट्टी की होती थी, पत्थर की मूर्तियां बस बड़े लोग बनवाते थे, बड़े लोगों के पास होती थी, ठीक है। कुछ ऐसी मूर्तियां मिलती हैं, शिव जी को शिवलिंग के रूप में दिखाया जाता है, जो भी हमें प्राचीन हमें मिलता है, जो स्रोत वगैरह में या जो भी प्रूफ मिलता है। साहित्य की बात करते हैं अब हम, तो विष्णु पुराण, वायु पुराण, भागवत पुराण, ब्रह्मांड पुराण, हरिवंश पुराण, कई तरीके की पुराण जो हमें कई राजा महाराजाओं के बारे में बताती हैं, वो इसी टाइम पर लिखी गई थी। और नृत्य, नाटक और काव्य पर जो भरत मुनि ने जो नाट्य शास्त्र लिखा है वो भी इसी टाइम पे लिखा गया है।
चंद्रगुप्त द्वितीय के जो दरबारी कवि थे कालिदास, बहुत महान कवि माने जाते हैं। उन्होंने नाटक लिखा है अपना अभिज्ञान शकुंतलम, जो बहुत फ़ेमस है, और उनका एक बहुत बड़ा काव्य गीत है मेघदूतम संस्कृत का, ये भी बहुत ज्यादा फ़ेमस माना जाता है, उसी टाइम पर लिखा गया था। शूद्रक नाम से एक लेखक हैं जिन्होंने मृच्छकटिकम लिखा है, जो हमें शहरी जीवन के बारे में बताती है किताब। विशाख दत्त जो कवि थे, उन्होंने मुद्रा राक्षस नाम से जो एक किताब लिखी जिसमें नंदवंश कैसे खत्म हुआ था वो बताया गया है। और देवी चंद्रगुप्तम नाम से एक किताब है जहां चंद्रगुप्त द्वितीय ने कैसे सब कुछ सत्ता वगैरह संभाली, वो इसमें इन्होंने लिखा है। राज दरबार की भाषा गुप्त काल में संस्कृत हुआ करती थी और इस भाषा को सबसे ज़्यादा प्रधानता मिली हुई थी उस टाइम पर भाई। और दिल्ली सल्तनत और मुगलों के समय तो भाई राज दरबार में फारसी भाषा ज़्यादा चलती थी, लेकिन संस्कृतियों में अलग अलग स्थानों में तो है मतलब जो भी लैंग्वेज थी वो भी चलती रहती थी, ठीक है। और राज दरबार की भाषा गुप्त काल में तो संस्कृत थी, ये मैंने आपको बता दिया है। तो ऐसे में क्या होता है कि भाई चौथी सदी की शुरुआत से लेकर छठी शताब्दी तक लगभग मध्य तक जो गुप्त साम्राज्य के लोग थे, जो वैश्य मूल के माने जाते थे, उन्होंने उत्तर भारत और पश्चिमी भारत पर शासन किया था। इसके अलावा भाई समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय जो थे, उन्होंने बहुत बड़े बड़े सैन्य अभियान चलाए, मीन्स उन्होंने बहुत सारे युद्ध वगैरह जीते और गुप्त साम्राज्य को और ज़्यादा मजबूत करा। और गुप्त साम्राज्य के पतन के कई कारण थे, जैसे हूण लोग बाहर से आए, उन्होंने अटैक कर दिया, या जो राजा महाराजाओं का परिवार होता था उसमें अंदर ही अंदर परिवार के रिश्तेदारों में ही लड़ाइयाँ होने लगी, या फिर एक बहुत बड़ा साम्राज्य था उसमें छोटे छोटे लेवल पर अलग अलग अधिकारियों ने बगावत करना शुरू कर दिया, या प्रशासन धीरे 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 कमजोर होता जा रहा था, आर्थिक रूप से कमजोर हो रहा था, तो गुप्त साम्राज्य इस तरीके से फिर खत्म भी हो जाता है। सो इसी के साथ ये यूनिट हमारे यहाँ खत्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।